नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल R.k Dog पर। दोस्तों अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। दोस्तों बेशक german shepherd एक अत्यंत बुद्धिमान एवं प्रभावशाली नस्ल है जिसे भारत में बहुत अधिक पसंद किया जाता है तथा ये भारत के बेस्ट डॉग ब्रीड की श्रेणी में आते हैं। यदि आप भी german shepherd dog पालने का सोच रहे हैं या फिर पहले से यह dog आपके पास मौजूद है तो आपको ये जानना बहुत आवश्यक है कि german shepherd dog को ट्रेन कैसे करें, क्योंकि एक अनट्रेंड german shepherd नस्ल आपको कहीं ना कहीं परेशान व शर्मिंदा कर सकता है। german shepherd को ट्रेन करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका यह है कि आप एक अच्छे व अनुभवी ट्रेनर द्वारा अपने dog की ट्रेनिंग करवाए तथा दूसरा तरीका ये कि आप german shepherd dog को थोड़ा समय देकर घर पर ही ट्रेन कर सकते हैं। अब बात जब घर पर ट्रेन करने की आती है तो आपके मन में ये सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि घर पर आप बिना किसी जानकारी या अनुभव के german shepherd dog को ट्रेन कैसे करें, तो इसका जवाब भी आपको हमारे इस आर्टिकल में मिल जाएगा। देखिए, german shepherd को ट्रेन करने के अलग अलग तरीके होते हैं जिसकी सहायता से आप अपने german shepherd dog को आसानी से ट्रेन कर पाएंगे। इस आर्टिकल में हम आपको इन्हीं कुछ आसान मगर बहुत कारगर german shepherd training commands के बारे में बताने वाले हैं। एक german shepherd को कैसे ट्रेनिंग देते हैं ये जानने से पहले आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि german shepherd को ट्रेनिंग देने की सही उम्र क्या है। आठ हफ्तों का german shepherd dog training लेने के योग्य होता है क्योंकि इस उम्र के german shepherd जल्दी तथा आसानी से ट्रेन हो सकते हैं। आपको पहले दिन से ही आपको अपने dog को ट्रेनिंग नहीं देनी है। पहले आप थोड़ा ट्रेनिंग का माहौल बनाइए, उसके साथ थोड़ा समय बिताइए। इसका ये फ़ायदा होगा कि वह आपकी बात जल्दी सुनेगा एवं उसका पालन भी करेगा। उसे घर के बाहर घुमाने ले जाइए जिससे उसका सामाजिकरण अच्छे से हो सके और वह अन्य लोगों को देखकर डरे नहीं, क्योंकि german shepherd एक गार्ड डॉग नस्ल है तो यह अजनबियों को देखकर कभी-कभी थोड़े आक्रामक हो सकते हैं तथा काट भी सकते हैं। बाहर घूमते वक्त ये ध्यान में ज़रूर रखें कि आपके साथ ही चले, आपसे आगे न भागे तथा आपके हाथ व पर पर न झूमे व पकड़े। ऐसा करने पर आप उसे थोड़ी ऊंची आवाज़ में डांटे तथा गुस्सा भी करे, इससे वह समझ जाएगा कि ऐसा करना सही नहीं है और ऐसा करने पर डांट भी पड़ती है। साथ ही साथ बीच में इसे बैठने की कमांड, उठने की कमांड भी देते रहे और जैसे ही यह आपके कमांड ले यानी आपकी बात मान जाए तो इसे उसके नाम के साथ शाबाशी व प्यार दे, जैसे उदाहरण गुड बॉय टॉम, मेरा प्यार बच्चा, शाबाश टॉम, गुड हैबिट्स जैसे शब्दों का प्रयोग करे। साथ में इसे कुछ खाने को ट्रीट भी दे जिससे वह जान जाएगा कि ऐसा करना अच्छा है तथा ऐसे बात मानने से ट्रीट भी मिलती है। दोस्तों स्टार्टिंग के दिनों में जब आप german shepherd को कुछ भी खाने के लिए देते हैं तो इनकी एक आदत होती है कि यह आप पर जंप करते या फिर एकदम से खाने पर झपटते। ऐसे स्थिति में ये खाना भी गिरा देते हैं तथा आपको जाने अनजाने चोट भी पहुंचा सकते हैं।
इनकी यह आदत सुधारने के लिए आपको ये तरीका अपनाना होगा। जब भी आप इन्हें कुछ खाने को दे और यह अगर खाने जंप या झपटते हैं तो आपको तुरंत हाथ पीछे करना है और इसे डांटना है और मना करना है। उदाहरण, नो बैड मैनर्स, ऐसा नहीं करते हैं, this is wrong, bad behaviour जैसे शब्दों का प्रयोग करना है। या फिर आप जो भी अपनी लोकल भाषा का उपयोग करते हैं उससे इसे कमांड देना है। आपको ये जब तक करना है जब तक ये जंप करना और झपटना छोड़े नहीं एवं जब तक आप खुद से इन्हें न खिलाए। ये तरीका अपनाने से इसे ये समझ आ और यह बात इसके दिमाग में बैठ जाएगा कि ऐसा करना गलत है तथा ऐसा करने पर खाने को भी कुछ नहीं मिलता है। और यह जब अच्छे से आपके देने पर वह परमिशन पर खाने लग जाए तो इसे शाबाशी से तथा प्यार करे। इससे german shepherd को ये बात याद रहेगी कि मैं जब अच्छा व्यवहार करूँगा तभी मुझे खाने के लिए कुछ मिलेगा। तीन से चार दिन में dog की यह आदत से आपको ज़रूर छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप ऐसे ही और वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले।